So hello learners, welcome to IAS Marathon, back with the new lesson. And हम बात करेंगे इस वाले लेसन में बात करेंगे अबाउट द राज्यसभा। राज्यसभा के बारे में आपको आज के बाद कोई डाउट नहीं आएगा, ये बात मैं आपसे कहता हूँ। लेकिन उसके पहले एक यहाँ पर बुक के अंदर एक छोटा सा टॉपिक दे रखा है about the ineffectiveness of the parliamentary control and वो क्या है, तो वो हम यहाँ पर थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, हमने बात करी थी लेजिस्लेटिव फंक्शन है, एग्जीक्यूटिव फंक्शन है, ये करती है वो करती है, जुडिशियल फंक्शन है, है ना, कॉन्स्टिट्यूएंट फंक्शन, ये सब हमने लास्ट लेसन में डिस्कस किया था, उसको ज़रूर देखना आप इसको देखने के पहले, है ना। सो, देखो, पार्लियामेंट्री कंट्रोल अगर हम जाने, जैसे कि गवर्नमेंट के ऊपर क्या कंट्रोल है, मैंने कहा था चेक्स एंड बैलेंस का है, सेपरेशन ऑफ पावर्स है, एडमिनिस्ट्रेशन पे, एग्जीक्यूटिव पे सब तरीके का अथॉरिटी है, PARLIAMENT की एक पैसा भी नहीं जा सकता। लेकिन देखो इंडिया में एक आ, ये जितनी भी हम बातें करते हैं पार्लियामेंट्री कंट्रोल की, इट इज़ मोर थियोरेटिकल, ठीक है, थियोरेटिकल ज़्यादा है प्रैक्टिकल से। इन रियलिटी होता क्या है कि इतना इफेक्टिव नहीं है जितना कि होना चाहिए। It is not at all enough effective as it ought to be, okay. So कुछ फैक्टर्स हैं, जैसे कि जो PARLIAMENT है उसके बाद इतना टाइम भी नहीं होता, ना ही एक्सपर्टाइज होती है कि वो एडमिनिस्ट्रेशन को कंट्रोल कर सकें, है ना, क्योंकि ह्यूज वॉल्यूम्स में लॉज बनते हैं और काम होता है इनके पास, इतना बिजनेस होता है, ठीक है, और कॉम्प्लेक्सिटी भी बढ़िया अच्छे लेवल की होती है। तो गवर्नमेंट में हर कोई, जैसे कि मिनिस्टर्स हुए, एम पीज हुए, वो सब उसको अंडरस्टैंड नहीं कर सकते, right. This is actually the lose lose point, right. So second हम बात करते हैं जो PARLIAMENT है, इसका फाइनेंशियल कंट्रोल जो है वो टेक्निकल नेचर का बहुत ज़्यादा, जैसे कि ग्रांट्स से रिलेटेड हम भी बात करते हैं, तो पार्लियामेंटेरियंस जो है वो लेमैन है, they are not the lawyers ना, और सभी को हर फाइनेंस समझ में नहीं आ सकता, right. So properly and fully understand नहीं कर सकते वो भी, सिंपल बात है ना। तो ये भी एक डिफरेंस है। देखिए अभी इन सबको पढ़ने के बाद मैं आपको सोल्यूशन बताऊंगा और आप भी मुझे सोल्यूशन बताना इन कमेंट सेक्शन क्या हो सकता है, right. So the legislative leadership है वो lies with the executive and it plays a significant role in the formulating. देखो अब लेजिस्लेटिव लीडरशिप अगर हमारे एमपीज के हाथ में नहीं है इन रियलिटी, तो वो कहाँ जाएगी? एग्जीक्यूटिव के हाथ में। एग्जीक्यूटिव कौन है? आईएएस ऑफिसर्स, ठीक है। उसके अलावा जितने भी सेंट्रल ऑफिसर्स होते हैं, ठीक है, एग्जीक्यूटिव जितने भी सिविल सर्वेंट्स हैं, ये इन्हीं के हाथ में जाएगी ना, तो वो चला रहे हैं ओवरऑल दी आपका जो लेजिस्लेटिव लीडरशिप है वही चला रहे हैं, राइट। डी पॉइंट इसके अंदर आता है the very size of the PARLIAMENT which is too large and unmanageable to be effective, right. हमारी PARLIAMENT बहुत बड़ी है, वर्ल्ड में सबसे बड़ी PARLIAMENTS में आते हैं, बहुत ह्यूज नंबर ऑफ मेंबर्स है हमारे पास, है ना, five forty five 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 fifty two है, राइट। उसके अलावा बात करते हैं the majority support enjoyed by the executive in the PARLIAMENT reduces the possibility of the effective criticism. Government जिसकी रहेगी, पावर जिसके पास है, वो क्यों क्रिटिसिज्म अलाउ करेगा? हालांकि इफेक्टिव क्रिटिसिज्म होना चाहिए, जो कि नहीं होता। द फाइनेंशियल कमिटीज जैसे कि पब्लिक अकाउंट कमेटी है, वो वो क्या एग्जामिन करती हैं?
public expenditure, लेकिन after it has been incurred by the executive, thus they do the postmortem work करते हैं ना, मैंने आपसे पहले भी कहा था कैग भी यही करता है। उसके अलावा बात करते हैं increase recourse to the guillotine, reduce the scope of the financial. देखो गिलेटिन का क्या मतलब होता है, मैंने आपको पहले भी समझाया शायद। इसमें ये होता है कि अगर कोई आ, कानून को लेकर के आया गया है और एक सेशन के अंदर PARLIAMENT के अगर काफ़ी सारे कानून हैं, ठीक है, तो अगर किसी कानून पर बिजनेस टाइम ज़्यादा स्पेंड कर दिया जाता है या फिर PARLIAMENT का ओवरऑल सेशन का जितना भी टाइम पीरियड किसी भी लो को या किसी भी बिजनेस को डेडिकेटेड होता है, अगर उससे ज़्यादा टाइम उसमें लग जाता है तो बाकी के लॉज को ऊपर ऊपर से पढ़कर ही या फिर बिना पढ़े भी उसको वॉइस वोट से ही पास करा लिया जाता है, या फिर किसी भी लॉ के प्रॉपर डिस्कशन ना होना और उसके बाद के प्रोविजंस को सिर्फ वॉइट वॉइस वोट से पास करा लेना, ठीक है, ये होता है गिलोटिन। एंड डेलीगेटेड लेजिस्लेशन मैंने आपको बताया था, हम पढ़ रहे थे एग्जीक्यूटिव फंक्शंस, लास्ट सेशन में जाके देखना। डेलीगेटेड लेजिस्लेशन होता है जैसे कि गवर्नमेंट ने, एमपी ने, मिनिस्टर ने पढ़ दिया कोई कानून, है ना, ये कानून बनेगा, लेकिन उसके रूल्स रेगुलेशंस, है ना, ये सब कौन बनाएगा, एग्जीक्यूटिव बनाएगा, तो उसको डेलीगेटेड लेजिस्लेशन बोलते हैं। हमने इसको और क्या बोला था, सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन, ठीक है, आपको अच्छे से याद होगा जहाँ तक मुझे आपसे उम्मीद है, ठीक है। तो इसने एक्चुअली PARLIAMENT का रोल ना बहुत रिड्यूस कर दिया है। दो चार हम बात करें तो लाइंस का या दो चार पैराग्राफ का एक कानून होता है, वो उसको पढ़ देते हैं, उसके अलावा सब कुछ कौन बनाता है, एग्जीक्यूटिव बनाता है। तो delegated legislation actually the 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 actually playing the most important role ना, है ना। उसके अलावा the frequent promulgation of the ordinances by the president, ये PARLIAMENT की पावर को डाइल्यूट कर देते हैं, खत्म खत्म कर देते हैं, ठीक है। उसके अलावा PARLIAMENT का जो कंट्रोल है which is very sporadic, general and mostly political in nature, है ना, कितनी ज़्यादा पॉलिटिसाइजेशन होता है PARLIAMENT का, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, है ना, politicisation of the PARLIAMENT which is very important. You can quote this in the essays and in the GS mains answer. Okay, so lack of strong and steady opposition in the PARLIAMENT, ये भी बहुत बड़ा सेटबैक है पार्लियामेंट्री बिहेवियर का और एथिक्स का, ठीक है, क्योंकि बहुत ही इनफेक्टिवनेस का। देखो इसमें दो तीन हम सजेशन दे सकते हैं, जैसे कि पहला तो है प्रॉपर ट्रेनिंग होनी चाहिए, प्रॉपर ट्रेनिंग होनी चाहिए, sorry for the handwriting, proper training of the MPs, जो कि कहीं पे स्टार्ट भी करने की बात कही गई थी अभी कुछ टाइम पहले, आपको अगर याद होगा तो, है ना। एक तो सजेशन ये यहाँ पर हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर हमने काफ़ी कुछ देखा है। मोस्ट ऑफ द जो इनफेक्टिवनेस का कारण है वो है आपके lack of level of understanding in the MPs. हर चीज़ में एक्सपर्ट नहीं हो सकते वो, हम भी मानते हैं, लेकिन बेसिक अंडरस्टैंडिंग हर चीज़ की होनी चाहिए, ठीक है। तो प्रॉपर ट्रेनिंग होनी चाहिए एम पीज़, एम एल एज़ की जब भी वो हाउस के अंदर जाते हैं। दूसरा, wide and कॉम्प्रिहेंसिव कॉम्प्रिहेंसिव डिस्कशंस होने चाहिए। गिलोटिन नहीं कर देना चाहिए। डेलीगेटेड लेजिस्लेशन की अथॉरिटी थोड़ी सी कम कर देनी चाहिए, है ना? मोस्ट ऑफ़ द थिंग्स जो PARLIAMENT में आती है, कानून बनती है तो उसका डिस्कशन होना चाहिए। तो दो तीन ये सजेशन हो सकते हैं। अगर इसके अलावा कोई सजेशन है तो आप जो है वो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, राइट। अब बात करेंगे आज के मेन टॉपिक की, which is the position of the Rajya Sabha. So the constitutional position जो राज्यसभा की है वो तीन एंगल से हम देख सकते हैं। एक तो राज्यसभा को इक्वल देखते हैं, इक्वल देख सकते हैं राज्यसभा लोकसभा के, एक अनइक्वल देख सकते हैं, एंड कुछ राज्यसभा की स्पेशल पावर है जो कि वो शेयर नहीं करती है लोकसभा के साथ, है ना, ठीक है, अलग ही रुतबा उसमें। तो इक्वल स्टेटस देखते हैं किन किन चीज़ों में लोकसभा के इक्वल माना जाता है राज्यसभा को। तो पहला आता है आपके, जैसे कि ऑर्डिनरी कोई भी बिल पास कराना हो तो राज्यसभा जो है उसका इक्वल पावर है लोकसभा से। सेकंड, जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल्स हैं उसको, उससे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हो सकती है उसमें इक्वल पावर है। उसके अलावा फाइनेंशियल बिल्स जो कि जिसके अंदर एक्सपेंडिचर होता है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से, उसमें भी क्या इक्वल पावर है। उसके अलावा अगर इलेक्शन या इम्पीचमेंट कराना जाना हो प्रेसिडेंट का, इसमें भी इक्वल है। वाइस प्रेसिडेंट का रिमूवल राज्यसभा के, है ना, इस, इससे रिलेटेड अगर हम बात करें प्रेसिडेंट का तो उसमें भी इक्वल पावर है। नेक्स्ट, रिकमेंड, अगर making recommendation to the president for the removal of chief justice, या फिर को-, कोई भी जज हो सुप्रीम कोर्ट का, हाई कोर्ट का, या चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो, कैग हो, इनको हटाने के लिए अगर आ, कोई इसका प्रोसीजर जो है प्रॉपर उसको फॉलो किया जाए तो उसमें राज्यसभा का रोल भी इक्वल है, ठीक है, लोकसभा से। कोई भी ऑर्डिनेंस अगर प्रेसिडेंट इशू कराए करते हैं, ठीक है, तो उसका अप्रूवल करने के लिए भी रोल इक्वल है। सेकंड, कोई भी तरह की इमरजेंसी लगाई जाए बाय, बाय द प्रेसिडेंट, उसमें भी इक्वल है। मिनिस्टर्स का सिलेक्शन हो, including the prime minister under the constitution, इसमें भी चाहे मैं प्राइम मिनिस्टर किसी भी हाउस से हो, इररिस्पेक्टिव ऑफ देयर मेंबरशिप, वो रिस्पॉन्सिबल तो लोकसभा से ही होते हैं। अगर के या फिर फाइनेंस कमीशन या, या फिर यूपीएससी कोई रिपोर्ट दे रहे हैं तो उनको दोनों हाउसेस में रखा जाएगा और दोनों की इक्वल पावर है। सुप्रीम कोर्ट, यूपीएससी, इनका पावर्स को इन, इनलार्ज करना हो तो इस in relation in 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 matters में भी राज्यसभा लोकसभा की सेम इक्वल पावर है। अनइक्वल पावर देखो लोकसभा से मनी बिल में डेफिनेटली सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में लाया जा सकता है, राज्यसभा में नहीं लाया जा। देखो इक्वल से ज़्यादा ना अनइक्वल पे ध्यान दो, ये, ये यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है, वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसलिए मैंने इसको इंपॉर्टेंट मार्क किया है। और जिस चीज़ को इंपॉर्टेंट मार्क करूँ ना उसको डेफिनेटली ध्यान से समझो, उसके नोट्स बनाओ, उसको रिवाइज करो, ठीक है।
Second, Rajya Sabha can not amend और रिजेक्ट मनी बिल। उसको बेसिकली ना तो इंट्रोड्यूस किया जा सकता है, चौदह दिन के अंदर उसको वापस से करना है, चाहे रिकमेंडेशन दें ना दें, लोकसभा उसको माने ना माने, ठीक है। और अगर नहीं दोगे चौदह दिन के अंदर तो उसको मा, पास माना मान लिया जाएगा, ठीक है। तो this is totally an unequal status अगर हम बात करें, कंपैरिजन करें लोकसभा से। लोकसभा या तो एक्सेप्ट कर लेगी, रिजेक्ट कर सकते हैं, है ना, कोई भी रिकमेंडेशन राज्यसभा में, मैंने आपको बताया मनी बिल से रिलेटेड। उसके बाद बात करते हैं फाइनेंशियल बिल की, तो फाइनेंशियल बिल आर्टिकल 110 में ये सिर्फ लोकसभा में ही इंट्रोड्यूस होगा, राज्यसभा में इंट्रोड्यूस नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद जो final power to decide whether a particular bill is a money bill और नॉट, ये किसके अंदर है? सिर्फ लोकसभा के स्पीकर में, कि कौन सा बिल मनी बिल है या नहीं है। Speaker of the Lok Sabha he decide करता है और रिसाइड आई मीन प्रिसाइड करता है, यानी कि चेयर करता है कौन सी joint sitting of the houses. अगर दोनों हाउसेज में जॉइंट सिटिंग हो रही है, ठीक है, बहुत रेयरली होती है, लेकिन अगर होती है तो उसकी जॉइंट सिटिंग को कौन चेयर करेगा? Speaker of the Lok Sabha. Next है, अगर हम बजट की बात करें तो राज्यसभा सिर्फ बजट पे डिस्कस कर सकती है, लेकिन वोट ऑन डिमांड्स, जैसे कि ग्रांट्स का अगर अप्रूवल चाहिए तो उसको लोकसभा से ही चाहिए, क्योंकि ये लोकसभा का एक्सक्लूसिव प्रिविलेज है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखना। Vote on vote on the जो ग्रांट्स होती हैं, डिमांड फॉर ग्रांट्स, इस पर राज्यसभा वोटिंग नहीं करती। Next, resolution for the discontinuance of the national emergency, ठीक है, वो सिर्फ लोकसभा में ही पास हो सकता है, ना कि राज्यसभा में। इम्प्लीमेंट करने टाइम पे, प्रोमिलगेट करते टाइम बोथ हाउसेस की परमिशन रिक्वायर्ड है, लेकिन आ, हम बात करते हैं डिसकंटिन्यूएंस की, तब लोकसभा में ही काफ़ी है। Next, Rajya Sabha can not remove the council of minister by passing non confidence motion, क्योंकि वो किस में लाया जा सकता है? सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में, ठीक है। तो ये कुछ पावर थी जो कि अनइक्वल थी in comparison to the Lok Sabha. बात करते हैं स्पेशल पावर्स की, तो कुछ स्पेशल पावर्स हैं राज्यसभा की, एक्सक्लूसिव पावर्स हैं ये चार, जो कि लोकसभा इंजॉय नहीं करती बिल्कुल भी। पहला आता है आर्टिकल 249, ये अथोराइज करती है PARLIAMENT को to make a law on a subject which is enumerated in state list. इस स्टेट लिस्ट से रिलेटेड अगर कोई भी बात होगी तो इस, राज्यसभा का उस पर एक्सक्लूसिव राइट है। और अगर राज्यसभा को रेजोल्यूशन पास कर देती है कि इस particular subject of state list पे PARLIAMENT को कानून बनाना चाहिए, तो वो उस पर कानून बनाती है, फिर तो लोकसभा का भी रोल आता है उसके अंदर। लेकिन एक्सक्लूसिव राइट डेफिनेटली किसके साथ रहता है? वो रहता है राज्यसभा, राइट। फिर बात करते हैं it can authorise the PARLIAMENT to create new all India service common to both the centre and the states. Article 312 के जब हम बात करते हैं, नई ऑल इंडिया सर्विस बना सकती है। जैसे कि हमने बात करी है, एक बात कर रहे थे हम इंडियन जुडिशियल सर्विस बनाने की, सेकंड इंडियन इन्वायरमेंट सर्विस बनाने की, है ना, ये सब।
मे बी आ जाए इन फ्यूचर, ठीक है, देखते हैं, let's see. So it, it alone can initiate a move for the removal of the vice president. Vice president को हटाना हो तो यही रेजोल्यूशन लेकर के आ सकता है, है ना, सिर्फ राज्यसभा में आ सकता है, वो लोकसभा में नहीं आ सकता। If a proclamation is issued by the president for imposing national emergency और प्रेसिडेंशियल रूल इन और फाइनेंशियल इमरजेंसी, जब लोकसभा डिसॉल्व है और डिसॉल्व की जा चुकी है तो उस टाइम पीरियड के अंदर राज्यसभा उसको अप्रूव कर सकते हैं किसी भी तरह की इमरजेंसी को, आर्टिकल 352, 356 एंड 360, राइट। देखो, हालाँकि हमने अभी तक जितने भी, अ, यहाँ पर डिस्कशन किए जिसके अंदर अब आपको लगता होगा कि लेस पावर्स हैं लोकसभा को, कॉन्स्टिट्यूशनली ही लेस पावर दी गई है, ठीक है। हाउस ऑफ द एल्डर्स बोलते हैं इसको, है ना, बुजुर्गों का, अ, हाउस भी बोला जाता है इसको, काफ़ी सारी चीज़ें। लेकिन एक बात आपको याद रखनी है कि इसकी यूटिलिटी कम नहीं है, यूटिलिटी बहुत है इसकी, इंपॉर्टेंस बहुत है। ये, ये ध्यान रखते हैं कि जितने भी hasty, defective and careless and ill considered legislation Lok Sabha बना रही है उस पर चेक्स रखते हैं, है ना, कि नहीं उनका रिवीजन होना चाहिए, उनको थॉट प्रोवाइड करो, उनको बताओ कि हाँ गलती कर रखी है, ठीक है, जैसे कि बड़ा, अ, भाई या बड़ा घर का कोई बड़ा करता है, right. It facilitates giving representation to the eminent professional and experts who can not face the direct election, जिससे क्या होता है आपको प्रोफेशनल आउटलुक प्रोवाइड होता है किसी भी, अ, मैटर से रिलेटेड, ठीक है। It maintains the federal equilibrium by, uh, protecting the interest of the states against the undue interference of the center, ठीक है। तो स्टेट का एक तरीके से रिप्रेजेंटेशन, अ, प्रोवाइड करता है, इंटरेस्ट रखते हैं सेंटर के सामने कि वो अनड्यू, अ, इंटरफेरेंस ना करें उनके मैटर्स में, या फिर एक प्रॉपर फेडरल का पिल्लर मान सकते हो आप राज्यसभा को, फेडरलिज्म का, ठीक है। तो फेडरल इक्विलिब्रियम प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो ये था लेसन। अगले लेसन में बात करेंगे पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस की, ठीक है। जब तक के लिए stay tuned and have a nice day. And मुझे बताना आपको अगर लेसन पसंद, पसंद आते हैं या फिर आपको कुछ इंप्रूवमेंट चाहिए तो आप बिल्कुल, अ, जो है शेयर कर सकते हैं। कम्युनिटी टैब में भी मैं आपको जो है टाइम टू टाइम जो है इन्फॉर्म करता रहूँगा about our new initiatives. And वहाँ पर पोल होते हैं तो पोल में डेफिनेटली पार्ट लें। एंड, uh, यस, पढ़ते रहें, keep, uh, watching, keep, uh, sharing and keep supporting IAS Marathon. Okay, thank you and stay tuned and have a nice day.